हेलो फ्रेंड, नमस्ते। कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप लोग सही होंगे, बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, खुश होंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं चुकंदर की बहुत सारी रेसिपियाँ। चलो, इसे बीट रूट भी बोलते हैं, झारखंड में बीट रूट बोला जाता है। इंग्लिश शब्द इसका बीट रूट ही है। सबसे पहले हम बीट रूट को धोकर छील लेंगे और इसका छिलका उतार लेंगे। ये स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छी होती है और खाने में तो अच्छी लगती है, सलाद में काम आती है। उसके बाद ये बहुत सारे, ये बहुत सारी चीज़ों में काम आती है। जिन औरतों में खून की कमी रहती है और बच्चों में खून की कमी रहती है, उन्हें आयरन की टैबलेट खाने की ज़रूरत नहीं होती है। इसकी रोटी, पराठा या अप्पे या बहुत सारी चीज़ें बन सकती हैं, वो बनाकर आप दे सकते हैं। बच्चे तो कच्ची नहीं खाते हैं, इसलिए उनका पराठा ही बेटर रहता है। सबसे पहले हमने आटा लिया है, उसमें थोड़ा सा नमक डाला है और मिर्च डाला है और इसमें ये बीट रूट मिला देंगे घिसी हुई और थोड़ी देर के लिए हम रख देंगे। आटा बढ़िया बन चुका है और तेल लगाकर हम इसे थोड़ी देर के लिए रखेंगे। उसके बाद हम इसकी लोई बनाएँगे छोटी छोटी लोई बना लेंगे और रोटी बेल देंगे। रोटी बेलने के बाद में इसकी रोटियाँ हमने बेल ली हैं और अब हम इन्हें तवे पर सेक लेंगे। हम इसका घी डालकर पराठा सेकेंगे। ये पराठा बहुत ही टेस्टी लगता है। ये देखने में बहुत सुंदर लग रहा है तो खाने में भी बहुत सुंदर लगेगा। जो बीट रूट नहीं खाते हैं वो पराठा बनाकर खा सकते हैं। देखिए, हम इसे दोनों तरफ़ से सेक लेंगे बढ़िया तरीके से और आप इसमें, इसे तेल या घी में जिसमें आपकी मर्ज़ी है उसमें सेक कर खा सकते हैं। हमें किसी न किसी तरीके से बीट रूट को अपनी लाइफ में शामिल करना चाहिए, डाइट डाइट में शामिल करना चाहिए। रोज़ थोड़ी थोड़ी बीट रूट ज़रूर खानी चाहिए। इससे आयरन की कमी तो दूर होगी और जिन महिलाओं के पैरों में दर्द है, टांगों में दर्द रहता है, कमर में दर्द रहता है, उसकी भी पूर्ति होगी। देखिए हमारा पराठा बनकर रेडी है। कितने सुंदर हमारे पराठे बन चुके हैं। मुँह में पानी आ रहा है ना देखकर। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं। अब ये जो बीट रूट है हमारे पास में, हम इसका जूस निकाल कर रख लेंगे ये दूसरे काम में।
और ये जो है घिसी हुई बीटरूट है, इसके हम अप्पे के बैटर में हम डाल देंगे और थोड़े थोड़े करके हम अप्पे बना लेंगे। बच्चों को ये अप्पे अप्पे बच्चों को बहुत पसंद आएँगे और इनका डोसा भी आप बनाकर बच्चों को खिला सकते हैं, क्योंकि ये सूजी से बने हुए हैं, इसीलिए कलर इनका पिंक आ रहा है और इसमें दही भी है, इसीलिए थोड़ा सा पिंक कलर अच्छा लगेगा और बच्चों का मनपसंद कलर होता है ये। देखिए हमारे अप्पे बनकर रेडी हैं। कलर भी बहुत अच्छा आ रहा है। पराठे में लाल कलर आएगा तो बच्चे शायद ना खाएँ, पर बच्चों को देना चाहिए एक एक पराठा रोज़ की रोज़। अब हमारे पास ये जूस बचा हुआ है, इसमें हम एक एक चम्मच बेसन का मिलाएँगे और आधा आधा चम्मच नींबू का रस का मिलाएँगे और एक पेस्ट तैयार कर लेंगे और चेहरे पर अप्लाई करेंगे। चेहरे पर लगा लेंगे, इससे चेहरे की चमक बहुत सुंदर लगेगी और चमक आएगी। कुछ और लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, चेहरा बहुत सुंदर चमकेगा। और थोड़ी सी बीटरूट आप फ़ोटो पर अप्लाई कर सकते हैं। ये लिपस्टिक का काम करती है, व्रत में मैं यही लिपस्टिक लगाती हूँ और ऐसे भी डेली यूज़ में यही लिपस्टिक मैं लगाती हूँ और मैं इसे खा भी लेती हूँ। हुए ना आम के आम गुठलियों के दाम। और ये जो बचा हुआ बीटरूट है मैं इसे रख स्टोर कर लूँगी और जब मैं जूस बनाऊँगी उसमें डाल दूँगी इसे। इसका जूस भी बनेगा और बच्चों को भी पसंद आएगा, बड़ों को भी पसंद आएगा। तो दोस्तों रेसिपी कैसी लगी है? अप्पे की रेसिपी मैंने अपनी दूसरी वीडियो में डाली है, उसमें देख लीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much everyone.